आज हम आपको रिव्यु टैब के प्रूफिंग ब्लॉक के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। आपके द्वारा बनाए गए किसी भी डॉक्यूमेंट में अगर किसी भी तरह की कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक या फिर ग्रामर मिस्टेक होती है तो उसे सही करने के लिए आप स्पेलिंग चेक ग्रामर ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में स्पेलिंग एंड ग्रामर दोनों को ही चेक कर सकते हैं और साथ ही सही स्पेलिंग चुनकर गलत स्पेलिंग को Replace भी कर सकते हैं। Thesaurus ऑप्शन की मदद से आप एम एस वर्ड में किसी भी शब्द का कोई भी समान अर्थ खोज सकते हैं। Word काउंट की मदद से आप जान सकते हैं कि आपने अपने डॉक्यूमेंट में टोटल कितने Pages लिखे हैं, कितने Word Type किए हैं, कितने कैरेक्टर बिना स्पेस के लिए हैं, कितने कैरेक्टर विद स्पेस के हैं और कितने पैराग्राफ आपने अपने डॉक्यूमेंट में लिया है और कितनी लाइन आपने अपने डॉक्यूमेंट में लिखी है। तो चलिए अब इन सभी ऑप्शन को प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। तो दोस्तों, प्रूफिंग ब्लॉक का यूज़ करने के लिए आपको जाना होगा रिव्यु टैब पर और रिव्यु टैब पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रूफिंग ब्लॉक का। सबसे पहले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ये है हमारा स्पेलिंग एंड ग्रामर का, जिसकी शॉर्टकट की आप देखेंगे यहाँ पर F7 है। अगर आप F7 दबाएंगे तो भी ये ऑप्शन आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा और या तो आप यहाँ पर क्लिक करके इस ऑप्शन का यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन का यूज़ करने से पहले हम अपने डॉक्यूमेंट्स में कुछ स्पेलिंग मिस्टेक कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर प्रोवाइड्स की स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं, यहाँ पर हम प्रोफेशनली की स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं और इसके अलावा हम कुछ सेंटेंस मिस्टेक भी कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ स्पेस दे देते हैं, जैसे यहाँ पर हमने एक एक्स्ट्रा स्पेस दे दिया और उसके अलावा यहाँ पर भी हमें एक स्पेस दे देते हैं। डॉक्यूमेंट में हम यहाँ पर यू को कट कर देते हैं ताकि ये स्पेलिंग हमारी मिस्टेक हो जाए और नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर भी डॉक्यूमेंट आपको दिखाई दे रहा है, इसकी भी हम यहाँ पर यू की स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं। अब दोनों ही सेम वर्ड्स की मैंने स्पेलिंग मिस्टेक क्यों की है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। इसके बाद बात करते हैं हम स्पेलिंग एंड ग्रामर की। तो यहाँ पर आप जाकर के जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके राइट हैंड साइड में आपको एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा, जिसमें हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो भी स्पेलिंग मिस्टेक है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली रिप्रेजेंट हो रही है। इसके अलावा अगर आप डॉक्यूमेंट में यहाँ पर देखेंगे तो डॉक्यूमेंट में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जहाँ जहाँ रेड लाइन आ रही है वो सभी स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं और इसके अलावा जहाँ पर आपको ब्लू लाइन दिखाई दे रही है वो यहाँ पर ग्रामर मिस्टेक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर प्रोवाइड्स की। तो प्रोवाइड्स की स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक है और राइट हैंड साइड में आप यहाँ पर देखेंगे प्रूफिंग के अंदर इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन वर्ड्स आपको दिखाई दे रहा है, यानी ये सजेशन वर्ड है कि आप इसकी जगह पर, यानी जो भी हमने यहाँ पर गलत स्पेलिंग लिखी है इसकी जगह पर यहाँ पर तीनों में से कोई भी वर्ड यहाँ पर यूज कर सकते हैं।
और उसके ही नीचे आप देखेंगे प्रोवाइड्स के नीचे भी आपको तीन सजेशन वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें से आप इन तीनों वर्ड्स का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और उसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक साउंड ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है कि जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये पूरी की पूरी लाइन आपको ये रीड करके दिखाएगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करके आपको दिखा देते हैं,
Video proof is a powerful way to help you prove your point.
यानी कि आप यहाँ पर रीड करके भी देख सकते हैं कि आपकी जो स्पेलिंग है वो यहाँ पर रॉन्ग है। तो मान लीजिए हम इसे करेक्ट करने के लिए यहाँ पर इस वाले वर्ड को चुनते हैं। हम यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वो हमारी स्पेलिंग मिस्टेक जो थी वो यहाँ पर करेक्ट हो चुकी है। इसके अलावा आप देखेंगे जो हमारी नेक्स्ट स्पेलिंग मिस्टेक थी, यानी जो हमने प्रोफेशनली की स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक की थी, वो यहाँ पर आपको दिखाई देगी। यानी ये ऑटोमेटिकली नेक्स्ट एरर पर जंप कर जाएगा और आपको बताएगा कि यहाँ पर ये स्पेलिंग भी आपकी मिस्टेक है, आप क्या इसे भी करेक्ट करना चाहते हैं। अगर आप इसे करेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसके सजेशन वर्ड पर क्लिक कर देंगे तो आपकी ये स्पेलिंग भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर मान लीजिए हम इसे इग्नोर करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि यहाँ पर जो स्पेलिंग हमने लिखी है हम यही स्पेलिंग यहाँ पर रहने देना चाहते हैं, हम यहाँ पर कोई भी सजेशन वर्ड को यूज़ नहीं करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पर इग्नोर वंस पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर इग्नोर वंस पे क्लिक किया तो आप देखेंगे यहाँ पर प्रोफेशनली की जो स्पेलिंग थी उसके नीचे जो रेड लाइन आ रही थी वो यहाँ पर हट चुकी है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डॉक्यूमेंट्स का, यानी डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक है और नीचे भी डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक है। अब मान लीजिए हमारे डॉक्यूमेंट्स में काफ़ी सारे ऐसे वर्ड्स आते हैं जिसमें मान लीजिए हमने सेम वर्ड्स को लिखा हुआ है और सभी वर्ड्स के नीचे रेड लाइन आपकी आ रही है। हम चाहते हैं कि एक बार में हम इन सभी वर्ड्स को इग्नोर करना चाहते हैं ताकि जब भी हम ये स्पेलिंग अपने डॉक्यूमेंट में टाइप करें तो कोई भी एरर यानी स्पेलिंग एरर यहाँ पर दिखाई ना दे। तो उसके लिए यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इग्नोर ऑल का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों ही डॉक्यूमेंट्स की जो स्पेलिंग थी वो यहाँ पर गलत होने के बावजूद भी जो रेड लाइन यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रही थी वो यहाँ से इग्नोर हो चुकी है, यानी कि वो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर इसने एक और पैराग्राफ को फाइंड किया है जिसमें आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर स्पेस को एक्स्ट्रा इंक्रीज किया था, यानी हमने यहाँ पर एक स्पेस बढ़ा दिया था जिससे सेंटेंस मिस्टेक हो गया था। तो इसको आप यहाँ पर क्लिक करके ठीक कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारी वो जो सेंटेंस मिस्टेक थी, यानी जो हमने एक्स्ट्रा स्पेस दिया था, वो वापस से एडजस्ट हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डोंट चेक दिस इशू का, यानी आप ये चाहते हैं कि जो भी हमने स्पेस दिया हुआ है उसका कोई भी इशू यहाँ पर चेक ना हो, तो उसके लिए आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। और उसके ही नीचे आपको दिखाई देगा ऑप्शन फॉर ग्रामर्स का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर ग्रामर्स की कुछ सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी और इसमें आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस हैं जिन पर यहाँ पर टिक का निशान आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि जितने भी ग्रामर मिस्टेक्स हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कैप्सलाइज की बात करें कि कैप्सलाइज में अगर कोई भी ग्रामर मिस्टेक होता है तो ये उसे भी फाइंड करे और यहाँ पर उसे करेक्ट करने का आपको सजेशन रिप्रेजेंट करे। उसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर ये सारी सेटिंग्स हैं आप यहाँ पर जो भी सेटिंग्स अपने हिसाब से करना चाहें वो यहाँ पर कर सकते हैं। तो हम इसकी सेटिंग्स को यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं और अगर मान लीजिए आपने कोई सेटिंग्स यहाँ पर छेड़ दी है तो रिसेट ऑल पर क्लिक करके अपनी सेटिंग्स को वापस से रिसेट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे यहाँ पर कैंसिल करते हैं। तो कैंसिल करने के बाद हम यहाँ पर इसके दिए गए सजेशन वर्ड पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर सजेशन वर्ड पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे नीचे की तरफ हमने एक नाम लिखा था आराध्या, और यहाँ पर आप देखेंगे उसकी भी यहाँ पर स्पेलिंग एरर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और अब आप देखेंगे आराध्या के जस्ट नीचे नो रेफरेंस इंफॉर्मेशन आपको दिखाई दे रहा है। अब ये नो रेफरेंस इंफॉर्मेशन इसलिए आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि आराध्या का मतलब इंग्लिश डिक्शनरी के अंदर कोई भी वर्ड नहीं होता, यानी कि आराध्या का कोई भी मतलब इंग्लिश के अंदर नहीं होता, इसलिए यहाँ पर आपके सामने नो रेफरेंस इंफॉर्मेशन आपको दिखाई दे रहा है। अब मान लीजिए मैं ये चाहता हूँ कि जब भी मैं अपने डॉक्यूमेंट में ये नाम लिखूं तो ये बार बार हमें स्पेलिंग एरर ना दे, तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा ऐड टू डिक्शनरी। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन आ जाएगी जिसमें आपके सामने लिखा होगा spelling and grammar check is complete. ये इसलिए लिखा है क्योंकि हमारे पूरे डॉक्यूमेंट में जितनी भी स्पेलिंग मिस्टेक्स थी इसने वो सभी स्पेलिंग मिस्टेक यहाँ पर चेक कर ली है। तो यहाँ पर हम इसे ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं। ओके बटन पर क्लिक करने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जब भी मैं यहाँ पर आराध्या टाइप करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे कोई भी एरर रिप्रेजेंट नहीं करेगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करके आपको दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने दोबारा से आराध्या टाइप किया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी रेड लाइन यहाँ पर रिप्रेजेंट नहीं हो रही है। तो इस तरीके से आप स्पेलिंग एंड ग्रामर ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, और नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा thesaurus. अब इसका यूज किस तरीके से किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम इसमें से किसी भी वर्ड को चुनते हैं, मान लीजिए हमने पावरफुल को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और पावरफुल को सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर thesaurus ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे हम यहाँ पर thesaurus ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ से पावरफुल से रिलेटेड वर्ड्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, यानी पावरफुल के जितने भी सिमिलर वर्ड्स होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। इसके अलावा अगर आप किसी और वर्ड को फाइंड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर इसे हटा करके कोई भी दूसरा वर्ड फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करके आपको दिखा देते हैं, हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट टाइप करने के बाद यहाँ पर फाइंड वाले बटन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे डॉक्यूमेंट्स के जितने भी सिमिलर वर्ड्स थे वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे। तो इस तरीके से आप thesaurus ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, तो आप देखेंगे नेक्स्ट ऑप्शन है वो है हमारा वर्ड काउंट। वर्ड काउंट में आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा वर्ड काउंट स्टैटिक्स के नाम से, और इसका जो बेसिकली यूज किया जाता है वो आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स में हर एक चीज़ की इन्फॉर्मेशन आपको रिप्रेजेंट करता है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर पेजेस की बात करते हैं तो हमने अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स में जितने भी पेजेस लिए होंगे वो सभी पेजेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो इस डॉक्यूमेंट में हमने केवल एक पेज लिया है इसलिए यहाँ पर एक आपको दिखाई दे रहा है। तो नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हमने एक ही पेज लिया हुआ है और 240 वर्ड्स यहाँ पे हमने टाइप कर रखे हैं। उसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पेज वन और 240 वर्ड्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब वर्ड्स की अगर हम बात करें कि ये वर्ड्स क्या होते हैं, जैसे मान लीजिए हम बात करें वीडियो प्रोवाइड्स की, तो वीडियो और प्रोवाइड ये दो वर्ड्स हो गए हमारे। तो इसी तरीके से हमने पूरे डॉक्यूमेंट्स में जितने भी वर्ड्स यहाँ पे टाइप कर रखे हैं उन सभी वर्ड्स को काउंट करके आपको बता रहा है कि आपने टोटल कितने वर्ड्स अपने डॉक्यूमेंट्स में टाइप कर रखे हैं।
इसी तरीके से अगर हम बात करें कैरेक्टर नो स्पेस की, तो कैरेक्टर बेसिकली क्या होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर गैलरीज लिखा हुआ है तो जी ए डबल एल यानी ये जो एक एक वर्ड्स है ये सभी आपके कैरेक्टर्स हैं, जिसमें आपके कॉमा, इन्वर्टेड कोट्स वगैरह ये सभी काउंट किए जाते हैं। तो इन सभी को काउंट करके ये आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपने टोटल कितने कैरेक्टर लिए हैं बिना स्पेस के। तो इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर दैट कॉम्प्लेंट के बीच में यहाँ पर हमने एक स्पेस लिया हुआ है। तो ये आपको बता रहा है कि अगर आप बिना स्पेस के इन कैरेक्टर्स को काउंट करते हैं तो वो जो वर्ड्स होंगे वो लगभग इतने होंगे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कैरेक्टर विद स्पेस की, तो यहाँ पर आपको बता रहा है कि जो भी यहाँ पर स्पेस दिया गया है यानी योर्स और डॉक्यूमेंट्स के बीच में जो स्पेस है ये उसको भी काउंट करके आपको रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास टोटल जो पैराग्राफ्स है वो पांच पैराग्राफ आपको दिखाई दे रहा है। तो पैराग्राफ के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक, दो, तीन, चार और यहाँ नीचे देखें पाँच, पांच पैराग्राफ यहाँ पर ले रखे हैं और उसके अलावा हमारे डॉक्यूमेंट्स में कोई भी और पैराग्राफ यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए यहाँ पर आपके सामने पांच पैराग्राफ आपको दिखाई दे रहे हैं। तो Lines की अगर हम बात करें तो हमने टोटल 17 Lines यहाँ पे ली हुई है जो कि आपको यहाँ पर दिखाई देंगी, जिसके लिए हमने यहाँ पर लाइन नंबर्स इंसर्ट किया हुआ है, जिससे आपको काउंट करने में कोई भी दिक्कत ना हो। आप देख सकते हैं यहाँ पर 17 Lines हमने यहाँ पर इंसर्ट कर रखी हैं। इसके बाद अगर हम यहाँ पर एंटर करते हैं और 18 लाइन में हम यहाँ पर कुछ टाइप कर देते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं डॉक्यूमेंट्स। तो डॉक्यूमेंट टाइप करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारी एक लाइन और ऐड हो चुकी है और वर्ड काउंट पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने इस लाइन को काउंट कर लिया और यहाँ पर पैराग्राफ्स को भी इसने इंक्रीज कर दिया और यहाँ पर वर्ड्स में भी इंक्रीमेंट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट्स में pages, words, character with space, without space, paragraph और लाइन सभी की इंफॉर्मेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके नीचे आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा, include text boxes, footnote and end note, यानी कि अभी जो हमारे पास डॉक्यूमेंट्स की इंफॉर्मेशन है जिसके अंदर टेक्स्ट बॉक्सेस और फुटनोट और एंड नोट ये ऐड नहीं है। अगर हम इस पर क्लिक कर देते हैं तो आप देखेंगे हमारी यहाँ पर वैल्यूज इंक्रीज हो चुकी है, यानी कि अब इसने जो भी हमारे डॉक्यूमेंट्स के अंदर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ जो भी हमने डॉक्यूमेंट्स के अंदर यहाँ पर एंड नोट या और फुटनोट का यहाँ पर यूज़ किया हुआ है, या जो भी हमने यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जितने भी टेक्स्ट हमने यहाँ पर टाइप कर रखे हैं उन सभी टेक्स्ट को भी ये यहाँ पे काउंट करके आपको बता रहा है कि आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स में तो वो सभी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर ऐड हो जाएंगी। अगर आप नहीं चाहते हैं कि टेक्स्ट बॉक्सेस और फुटनोट और नोट में जो भी इन्फॉर्मेशन हमने लिखी है उसको यहाँ पर ये काउंट करे तो उस टिक मार्क को यहाँ पे आप हटा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप एम एस वर्ड में प्रूफिंग ब्लॉक ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।